नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका और आप देख रहे हैं VH news. उत्तर प्रदेश में कोरोना के बिगड़ते हालात के बीच लापरवाही की तस्वीरें भी सामने आ रही है। राजधानी लखनऊ से एक ऐसा मामला सामने आया जिसमें शमशान घाट पर डेड बॉडी जलाने के लिए जगह नहीं मिली तो प्लास्टिक शेड के नीचे ही अंतिम संस्कार कर दिया गया। इससे प्लास्टिक शेड में आग लग गई, शेड धू-धू कर जलने लगा। गनीमत ये रही कि आग सिर्फ एक शेड तक सीमित रही,अगर लपटें फैल जाती तो बड़ा हादसा हो सकता था, क्योंकि शमशान में उस वक्त काफ़ी लकड़ियां मौजूद थी। वो आग पकड़ लेती तो हालात काबू से बाहर होने का खतरा था। ये घटना लखनऊ के Baikunth Dham में हुई है। आपको बता दें कि इन दिनों शमशान में क्षमता से ज़्यादा डेड बॉडी आ रही है। इसकी वजह से मृतकों के परिजनों को शवों के अंतिम संस्कार के लिए लंबा इंतजार करना पड़ रहा है। इस मामले में भी ऐसा ही हुआ। ज़्यादा डेड बॉडी होने की वजह से कोई चबूतरा खाली नहीं था जहां अंतिम संस्कार किया जा सके। ऐसे में एक प्लास्टिक शेड के नीचे ही अंतिम संस्कार का इंतजाम कर दिया गया। लेकिन ये शेड अंतिम संस्कार के लिए नहीं बल्कि लोगों के बैठने के लिए बनाया गया था। इसके ऊपर प्लास्टिक की शीट लगी थी ताकि शमशान में इंतजार करने वालों को धूप बारिश से बचाया जा सके। प्लास्टिक शेड के नीचे जैसे ही शव को मुखाग्नि दी गई, लपटे ऊपर प्लास्टिक शेड तक पहुंचने लगी। देखते ही देखते पूरे शेड ने आग पकड़ ली और जलकर स्वाहा हो गया। इस शमशान घाट का ये पहला मामला नहीं है जो सुर्खियां बटोर रहा है। बीते दिनों लखनऊ के इसी Bhaisakund श्मशान घाट का एक और वीडियो वायरल हुआ था, जिसमें रात के वक्त एक साथ दर्जनों चिताएं जलती दिखाई दे रही थी। इसके बाद नगर निगम ने शमशान घाट के बाहर खुली बाउंड्री को नीले टीन की चादर से ढक दिया। ऐसा इसलिए किया गया ताकि वहां से गुजरने वाले लोग शमशान के अंदर की रिकॉर्डिंग या तस्वीरें ना ले सके। लेकिन इसे लेकर सोशल मीडिया पर काफ़ी बवाल भी कटा। लोगों ने आरोप लगाया कि प्रशासन ने कोरोना से मौतों को छिपाने के लिए ऐसा किया है। खैर, इस पूरे मामले पर आपकी क्या राय है नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए धन्यवाद।